अच्छिए अच्छिए कि आपके पास यह सवाल है राइट आप बेस एंड एक्समोनेंट इन इच ऑप दा फॉलिंग मरें बडू सवाल है सेविन की पावर 15 तो हमें इसमें बताना है कि इसमें बैस क्या है और एक्समोनेंट क्या है जो यह नीचे जो चीज होती है वह हमारे इसके उपर की जो चीज होती है, जो पावर होती है, उसको हम आम जबान में, इसकी जबान में, मैं इसकी जबान में exponent भी कहते हैं, वैसे हम आम तौर पर इसको exponent कहना चाहिए हमें, तो इसके जो इसकी जो बेस है, वो है 7 और इसकी जो exponent है, वो है 15, असरा नेक्स जबान में भ उपर जो चीज होती है, उपर की जो power होती है, वो exponent होती है और जो नीचरी होती है, वो बेस होती है, तो इसकी base हमारे पास हो गई 108 और exponent हो गई इसकी 64 थांप लोह ने इसकी मैं प्रता रहा हूं, सवाल है हमारे पास कुछा कहा है कि write the base and exponent in each of the following तो हमें इसमें यह बताना है कि इस सवाल के अंदर base क्या है और exponent क्या है तो जो base होती है वो जो होती है वो नीचे वाले चीज़ होती है और base किसी भी चीज़ की जो base होती है वो जाज़े से हमारे पास building है उसकी base होती है उसके उपर हम floor काइम करते हैं तो वो उसकी powers होती है इ अब है पर नेक्स सवाल है, हमारे पास के indicate which of the following are positive real number and which are negative real number. हमें बताना है कि हमारे पास जो सवाल है इसमें बताना है कि कौन सा हमारे पास real number है और कौन सा हमारे पास positive real number है. सवाल है ये, तो हमारे पास ये होगा कि अब जिसकी power even होती है, जिसकी power even होती है, वो positive real number होता है. और जिसकी power और जिसकी power odd number होती है, वो negative real number होता है. जिसकी power odd number होती है, वो negative real number होता है. आपको पता है कि even number वो होते हैं जो 2 के table में आते हैं, और odd number वो होते हैं जो 2 के table में नहीं आते हैं. मैं आपको बता रहा हूं कि positive real number वो होते हैं जिनकी power even हो और negative real number वो होते हैं जिनकी power odd number हो. ठीक है अब हमारे पास सवाल है कि which of the correct way of finding the value अब इस सवाल लिखा हुए आपे बताना है हमें चूस करना है कि हमें क्या करना है हमारे पास यह दो आपशन दिए गए हैं हमारे पास इन दोनों में से कौन सा option use करना है यह लिखा है सवाल है 38 bracket बनी वी है और 83 के उपर power 9 लिखी है तो आप मुझे अब हमें यह बताना है कि हमें पहले क्या find करना है पहले हम सवाल पढ़ते हैं we first multiply 38 with 82, 83 and then find the 9th power of this product लिखा है यह तो फिर हमें यह करना चाहिए we first the 9th power of 83 and then multiply it तो सवाल को देखता है आपको पता हुने चाहिए कि सबसे पहले हम small bracket solve करते हैं सबसे पहले हम small bracket solve करने के लिए क्या होता small bracket के उपर power क्या लगी है 9 तो पहले हम 83 की power 9 मालूम करेंगे फिर इसको then multiply करेंगे 38 से आपको पता है कि match में यह roll होता है कि सबसे पहले small power use की जाती है small power को इस्कामाल के जाता है small power की power है 9 तो 83 की power है 9 तो पहले हम इसको solve करेंगे फिर इसको 38 से multiply करेंगे तो हमारे पास second option बिल्कुल सही है second option बिल्कुल सही है तो हम second option पे click कर देंगे कि अब हमारे पास सवाल है simplify के तो इहांपर है 91 की power 4 अब हमें पास सवाल है तो हमें इसको solve करना है अब हमें से simplify करना है हमें हमें 91 की power क्रती दीव हूं 4 91 की power क्रती दीव है तो 4 तो minus 91 multiply by minus 91 उसको हम 4 times देंगे माइनस का 91 मैंटिप्लाइब बाइ माइनस का 91 आपको पता है कि जिसकी पावर जिसकी पावर even number हो तो उसके अंदर जो माइनस का sign होता हो खतम हो जाए तो 91 के उप़र power 4 आजाएगी अगर हम solve करना चाहिए कर सकते हैं लेकिन हमें solve करने जोट नहीं है हमें पस इसकी पावर प्लस का साइन होता है या नहीं होता है तो आपको ये याद रखना है कि अगर even power है तो अंदर को साइन है वो माइनस वो खतम हो जाता है अगर एवन पावर है तो माइनस का साइन खतम हो जाता है जैसे यह माइनस माइनस क्या हुआ प्लस फिर माइनस माइनस क्या हुआ प्लस प्लस माइनस क्या हुआ माइनस माइनस क्या हुआ प्लस इस तरह जिसी यह माइनस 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 प्लस इस तरह यह even power even power होने की वज़े से अंदर का sign क्या हो जाता है कतम हो जाता है minus का sign नेक्स सवाल है मैं बस 5 की पावर 4 multiply by 5 की पावर 2 अब मैं आपको बता दू multiply में जब जिसकी बेस सेम होती है जिसकी बेस सेम होती है जिसकी बेस सेम होती है उनकी पावर आपस में प्लस हो जाती है जिनकी बेस सेम यह बेस है यह बेस है और यह exponent है जिनकी बेस सेम होती है उनकी एक्स पावर जो है वह प्लस हो जाती है तो 5 5 4 प्लस 2 जिनकी बेस यह बेस कहलाती है जिनकी बेस सेम होती है उनकी पावर आपस पे प्लस हो जाती है अगर यह तो यह 5 4 प्लस 6 यहां मानस लिखा होता है तो मैं यहां मानस लिख देना ले हो टो मैं आपधिनर कोई साइन नहीं डोड समक्राओ होता है जब कोई साइन नों तो क्या होता है प्लास होता है हुआ है कर दो कर दो है सवाल लिख रहा हूं मैं अब हमारे पास जीनकी सवाल में जो जो जीनकी बेस से पैस्वाले है उनको web करूश एब बादि ли northern 3, पर C की पावर एक जगा करने के, तो यह हो जाएगा 5, यहां पावर जब कुछ न हो तो 1 होती, क्या होती है, 1 तो 1 plus 5, यहां B है, D base हो गई और इसकी पावर जम की तू प्लस 3, यहां C है, C की पावर जम हो गई 3 plus 2, तो A की पावर आवे 6, और B, 232,3fast 23 bacai 5 और CB 23 plus gear 5 जिननकी बेस सेम होती है उनकी 파वर आपस में जमा या जिसका है आजिनकी बेस सेम थी मैंने पहले उनको ए जगा करें कि शेखे को अलग कर तोạnh करण या B B को अलग करण डिया C C को A A को अलग कर दिया B B को अलग कर डिया इनकी powers को मैंने एक जगा कर दिया, प्लस कर दिया को यह प्लस हो रही थी अब नेक्स सवाल में अपस 12 है, यह दिखें, 3 x 5 x y 14 अब इसके उपर पावर लिखी है 14, इसके उपर लिखी है पावर 14 अब किसी ब्रैकेट के अंदर जब कोई चीज होती है तो वो पावर जो होती है, वो सब के उपर आती है, पावर बारी बारी सब के उपर आएगी, मतलब इसके उपर भी यह पावर आएगी, इसके उपर भी पावर आएगी, एक्स के उपर भी आएगी, वाई के उपर भी और येमस